हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। आपने एक टर्म्स काफी बार सुना होगा, BUY ON DIPS. ओके, तो BUY ON DIPS आप लोग में से बहुत सारे लोग करते भी होंगे कि ये स्टॉक्स मेरा गिर रहा है तो इसे मैं यहाँ पर बाई कर लेता हूँ, और ये स्टॉक्स गिर रहा है तो मैं इसमें और ज़्यादा बाई कर लेता हूँ, या फिर जितना गिरता जाता है उतना ज़्यादा मैं यहाँ पर इस पर्टिकुलर स्टॉक्स में BUY ON DIPS करता रहता हूँ। इससे क्या लोगों को लगता है कि BUY ON DIPS करने से उनका, जैसे कि एक पर्टिकुलर शेयर है, मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ, ओके, उससे आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर समझ में आ जाएगा कि BUY ON DIPS करने से उन्हें एक फ़ायदा होता हुआ नजर आएगा। सपोज कि किसी ने एस बी आई कार्ड यहाँ पर लिया होता, ओके, और एस बी आई कार्ड यहाँ पर लेने के बाद उसने यहाँ पर BUY ON DIPS किया होता, उसने यहाँ BUY ON DIPS किया होता, उसने यहाँ BUY ON DIPS किया होता, यहाँ पर BUY ON DIPS किया होता, तो उसका एक एवरेज प्राइस मिल के आता। सपोज कि ये यहाँ पर ये हज़ार ग्यारह सौ रुपये के आसपास का शेयर है और यहाँ पर सात सौ के आसपास ये शेयर आया, लगभग चार सौ पॉइंट गिरा है, और उसने चार सौ पॉइंट में हर सौ रुपए की गिरावट पे क्या किया है, BUY ON DIPS किया है, और उसका एक एवरेज प्राइस निकल के आ जाएगा। ओके, जितने भी आपने शेयर खरीदे होंगे इसके बीच के आसपास यहाँ पर आ जाएगा। तो क्या होता है कि काफी लोग सोचते हैं कि यहाँ पर BUY ON DIPS करने पर उन्होंने एक बेहतरीन काम किया है, और बहुत बड़े-बड़े लोग, मैं यहाँ पर देखता हूँ, बहुत बड़े-बड़े लोग कहते हैं BUY ON DIPS कर लो। टीवी देखते हो आप, वो कहते हो BUY ON DIPS कर लो। किसी दूसरे यूट्यूबर को आप फॉलो करते हो तो वो कहता है BUY ON DIPS कर लो, या इवन मैंने भी काफी बार कहा होगा कि BUY ON DIPS कर लो। ओके, तो BUY ON DIPS के पहली बात तो स्टॉक्स ही अलग रहते हैं। ओके, जिनमें अगर बात करूं एस बी आई कार्ड एक है, आपको बात, बात करूं तो एच डी एफ सी हो गया, H D F C bank हो गया, इन्फोसिस, टी सी एस, ये कुछ चुनिंदा स्टॉक्स है जो ना तो ये ज़्यादा भागते हैं ना ज़्यादा गिरते हैं, तो उनमें BUY ON DIPS करना एक अच्छी रणनीति रहती है। अदरवाइज आप किसी भी एक पर्टिकुलर स्टॉक्स में BUY ON DIPS करते हो तो आपने एक टर्म सुना होगा फॉलिंग नाइफ। फॉलिंग नाइफ का मतलब क्या होता है कि एक <clears throat> सॉरी एक नाइफ को ऊपर से गिरा गया, ओके, और आपने उसे पकड़ने की कोशिश करी, तो कभी तो ऐसा हो जाएगा कि आपने सही टाइम पे उसे पकड़ लिया, ओके, और सही टाइम पे पकड़ लिया तो आपका हाथ कटने से बच जाएगा। बट अगर बाई चांस आपने यहाँ पर उस फॉलिंग नाइफ को टाइम से नहीं पकड़ा, ओके, और सही तरीके से नहीं पकड़ा आपने आ, उसे, तो क्या होगा कि वो आपके हाथ को चीरते हुए नीचे की तरफ आ जाएगा और आपका यहाँ पर खून निकलना शुरू हो जाएगा। मतलब क्या होगा, आप हर्ट हो जाओगे, सिंपल सी बात ये है। तो जब आप हर्ट हो जाओगे तो इसी तरीके से स्टॉक्स में होता है कि आपने अगर किसी पर्टिकुलर स्टॉक्स को BUY ON DIPS के रणनीति से आपने यहाँ पर BUY ON DIPS करते रहे, BUY ON DIPS करने का नतीजा ये रहा कि आपको प्रॉफिट तो हुआ नहीं, इसमें क्या हुआ, लॉस हुआ। तो देखिए ये स्टेज से हम सब गुजरते हैं, मैं भी गुजरा हूँ, मैंने भी किसी को देख के यहाँ पर सीखा है BUY ON DIPS करना, और BUY ON DIPS करने पर नतीजा क्या निकला है, नतीजा निकला है जीरो।
ओके, नतीजा क्या निकला है? नतीजा निकला है जीरो, रिजल्ट निकला है जीरो। तो BUY ON DIPS पहली बात तो कोई टर्म है ही नहीं। जो भी BUY ON DIPS की रणनीति बताता है तो याद रखिए उसे बेवकूफ कहिएगा और कहिएगा कि भाई मुझे आपको फॉलो नहीं करना। ओके, सिंपल सी बात यह है, आप सबसे पहले तो पढ़ना सीखें, आप उन लोगों को फॉलो करना सीखें जो मार्केट के वेटरन रहे हैं, उन लोगों को फॉलो करना सीखें जिन्होंने अच्छे खासे पैसे मार्केट से रियल में बनाए हैं। ऐसे नहीं कि कोई भी यहाँ पर मार्केट में आया, दो चार वीडियो बना दी या टीवी पर आया <clears throat> और टीवी पे आने के बाद उसने एक वीडियो बना दी या बता दिया कुछ कि BUY ON DIPS इसमें करो, या कोई टीवी पे बैठा हुआ है कोई एंकर उसने कह दिया BUY ON DIPS करो। ऐसी रणनीति कोई भी रणनीति होती नहीं है। इवन मैं आपको एक बेहतरीन चीज बताने वाला हूँ जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि आपको BUY ON DIPS नहीं एग्जैक्टली ये करना चाहिए। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, सब चीज जानेंगे, बट उससे पहले एक कोर्स हमने लॉन्च किया, टेक्निकल रिसर्च और फंडामेंटल सब कुछ सिखाया जा रहा है, किस तरीके से आप BUY ON DIPS नहीं बाय ऑन अप करके पैसा कमा सकते हैं। और on the basis of that research की जो मैं आपको बताने वाला हूँ उसमें काफी सारी चीजें आपको आती हुई दिखाई देगी कि कैसे आप अच्छे अच्छे STOCKS को टाइम पे पकड़ सकते हैं, जैसे कि डीलिंग को पकड़ा उसके बाद लगभग साठ रुपए का मूव, ऐसी बहुत सारे STOCKS. तो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज की क्लासेस है, वन ऑन वन वो भी, ओके, कोई दूसरा बच्चा नहीं होगा और यहाँ पर सब कुछ यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। और double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven इन नंबर पे व्हाट्सअप कॉल मैसेज कर सकते हैं। एज वेल एज यहाँ पर दूसरी वीडियोस है, देख लीजिए, SUBSCRIBE करिए, LIKE करें, COMMENT करें। तो BUY ON DIPS नाम का कोई टर्म्स होता ही नहीं है और BUY ON DIPS आपको कोई भी कह रहा है तो याद रखिए, मैं आपको केवल एक ही चीज दिखाना चाहता हूँ और वो चीज क्या दिखाना चाहता हूँ कि BUY ON DIPS में केवल लॉस होता है, BUY ON DIPS में केवल यहाँ पर आप मात खा सकते हैं और कुछ नहीं। और BUY ON DIPS की रणनीति याद रखिए, कोई भी मैनेजमेंट, कोई भी कंपनी परफेक्ट नहीं होती, उनका टाइम कभी ना कभी बुरा आ सकता है। सपोज आपने एच डी एफ सी में किया, आपने यहाँ पर पी एन बी में किया, आपने किसी भी STOCKS में BUY ON DIPS किया, तो वो प्राइस सालों तक नहीं लौटते हैं, इस चीज को याद रखिएगा। सपोज ये मेटा, मेटा प्लेटफॉर्म है जिसे हम फेसबुक के नाम से भी जानते हैं। सपोज कि यहाँ पर एक बेहतरीन पैसा लोगों ने बनाया, अब किसी ने यहाँ पर BUY ON DIPS किया होगा, आपने एक इंटरव्यू काफी बार अभी सुना होगा, ओके, वो बहुत बड़े यहाँ पर इन्वेस्टर है, उन्होंने इंग्लिश में ही है उनका इंटरव्यू और वो यहाँ पर फॉरेन के ही है, यूएस के ही है। वो रो रहे थे लिटरली और यहाँ पर वो कह रहे थे कि मैंने गलती करी इस पर्टिकुलर STOCKS के बारे में लोगों को बता के, माफी मांग के गए और यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या यहाँ पर इसका नतीजा है। तो आपको चीजें सीखनी होगी कि बड़ी-बड़ी कंपनी के साथ भी ऐसा हो सकता है और किसी ने BUY ON DIPS किया होगा तो भी यहाँ पर वो लॉस में है।
तो यहाँ पर चीजें समझनी होगी। अब सपोज कि किसी ने आई एक्स में किया है, ओके, आई एक्स न्यू तो बेहतरीन कंपनी है, बड़ी कंपनी है, कभी ना कभी इसका भाव आ जाएगा। बट याद रखिए कि भाव कब आएगा वो भी तो आपके पैसे की वैल्यू, आपके टाइम की भी तो वैल्यू है ना। सपोज कि किसी ने यहाँ पर पीएनबी में, पीएनबी में यहाँ पर BUY ON DIPS किया होता, BUY ON DIPS करते जा रहा है, करते जा रहा है, एक प्राइस यहाँ पर आया होता, ओके, और उसे कितने सालों बाद 2015 से 2017, मतलब दो साल बाद उसे क्या मिलता है, रिवॉर्ड मिलता है। और किसी ने अगर BUY ON DIPS इस पर्टिकुलर पॉइंट पे किया होता, यहाँ पर 2017 में उसने BUY ON DIPS करना शुरू किया होता, तो आज क्या चल रहा है 2022, लगभग कितने पांच साल यहाँ पर गुजर चुके हैं, और उसने BUY ON DIPS करके भी वो कितना BUY ON DIPS करता, क्या वो अरबपति था? अरबपति होता तो वो ऐसी गलती करता ही नहीं। तो कोई रिटेलर फंसा होगा और उसका प्राइस भी यहाँ पर आखिर अटक गया होगा, क्योंकि इतने पैसे उसने स्टार्टिंग में ही लगा दिए होंगे, एक रणनीति नहीं रही होगी और यहाँ पर अटके अटका होगा और उसका प्राइस आज तक नहीं आया होगा। तो यहाँ पर चीजें सीखिए पहले, तो सीखोगे जब यहाँ पर तो आपको चीजें यहाँ पर समझ में आएगी किस तरीके से काम होता है। तो सबसे पहले स्टेज वन, स्टेज टू, स्टेज थ्री और स्टेज फोर नाम की चीज होती है। अगर आप वहां पर उस तरीके से काम करेंगे तो अच्छा पैसा, पैसा बनेगा। जैसे ही कल मैंने यहाँ पर वीडियो बनाई है पीएनबी से रिलेटेड और मैंने आपको बताया है कि ये स्टेज वन में चल रहा है। जैसे ही मैंने आपको नहीं कहा कि अभी खरीद लो, मैंने आपको कहा है जैसे ही इसका ब्रेकआउट होगा और अच्छे तरीके से ब्रेकआउट होगा तब बाय करना। एक बेहतरीन पैसा कितने बहुत कम समय में आपको रिटर्न मिलते हुए नजर आएंगे। और ये मैंने आजमाया है, चाहे आप यहाँ पर कोई भी स्टॉक्स ले लीजिए, आई एक्स कोई पकड़ लेते हैं, आई एक्स देखो सालों तक कुछ नहीं कर रहा था, ओके, 2017 में ये शेयर आया, कुछ नहीं कर रहा था, यहाँ पर देखिए इसी रेंज में यहाँ पर चल रहा था, ओके, और यहाँ पर मान लिया आपने यहाँ पर भी एंट्री नहीं करी होती, यहाँ पर इस रेंज में चल रहा है, और जैसे ही इसने इस रेंज को यहाँ पर तोड़ा, जो ब्रेकआउट होता है, ओके, जो पहली स्टेज होती है, जैसे ही यहाँ पर इसने तोड़ा 71 पे, आपने इसमें एंट्री ली, और 71 कब था 2020 दिसंबर में, और ये हाई कब बनाया इसने 19 अक्टूबर 2021 में, मतलब एक साल में ये शेयर बहत्तर रुपए से कितने रुपए पे चला गया, 341 रुपए पे चला गया। तो आपको कितने लगभग 4 से 5 गुना पैसे हो गए। <coughs> सॉरी। तो इसी तरीके से यहाँ पर सारे स्टॉक्स काम करते हैं। ये रणनीति आपको सीखनी होगी, इसी अगर ये सीख लेंगे तो अच्छा पैसा बनेगा। ये देखिए ये क्या थी, ये स्टेज वन थी, यहाँ तक चलता जा रहा था यहाँ पर, और जैसे यहाँ पर क्या हुआ, ब्रेकआउट हुआ, आपने यहाँ पर बाइंग किया, थोड़ा सा शेयर नीचे भी आया, और उसके बाद यहाँ पर देखिए 21 अक्टूबर से लेके अभी तक क्या 6 सितंबर तक, तो कितना मतलब लगभग एक साल के अंदर अंदर आपके पैसे कितने हो गए, चालीस रुपए वाला स्टॉक एक सौ चौहत्तर, मतलब चार गुना आपके पैसे होते हुए नजर आए। तो इस तरीके से चीजें काम करती है। और ये क्या थी, ये स्टेज वन थी, ये स्टेज टू थी, अब ये स्टेज थ्री में चल रहा है और फिर उसके बाद स्टेज फोर चलेगी। तो ना तो स्टेज वन में खरीदना है, ना थ्री में खरीदना है, ना फोर में खरीदना है। हमें कब खरीदना है, स्टेज टू में खरीदना है। जब आप स्टेज टू को यहाँ पर खरीदेंगे तो अच्छा पैसा यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा। तो इसी तरीके से चीजें काम करती है। आप कोई भी स्टॉक्स यहाँ पर उठा लीजिए, ओके, जो भी यहाँ पर आपको पैसा बना के देगा, मैं आपको बिलीव दिलाता हूँ कि आप इसी तरीके से सारी चीजें चलती हुई नजर आएगी। अब यहाँ पर देखते हैं रिलायंस, रिलायंस ही कोई पकड़ लेते हैं, आपका रिलायंस फेवरेट रहता है काफी लोगों का। तो यहाँ पर देखिए रिलायंस, रिलायंस यहाँ पर 2020 में ये तो एक रैली थी, यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर जैसे ही ये क्या चल रही, ये यहाँ पर देखिए ये स्टेज वन चल रही है, इस पर्टिकुलर रेंज से जैसे ही बाहर निकलेगा, ओके, जब भी बाहर निकलेगा, चाहे छह महीने बाद निकले चाहे एक साल बाद निकले, तो यहाँ पर स्टेज टू चालू होगी, वहां पैसा बनेगा। ओके, अभी एंट्री लेने से क्या है, केवल आपका टाइम खराब हो रहा है। दूसरी में जल्दी में आपका पैसा बनेगा, तीसरी में, तीसरी में सिंपल सी बात है आपका टाइम बर्बाद होगा, चौथी में आप परेशान हो जाएंगे, सिंपल, क्योंकि चीजें नीचे आती हुई दिखाई देती है। तो इसी तरीके से सारी चीजें काम करती है। आपको स्टेज वन टू थ्री फोर इन चीजों पे ध्यान देना है और ये सारी स्टेजेस किस तरीके से पकड़नी है, कौन से स्टॉक्स में पकड़नी है, ये आपको मैं इस पर्टिकुलर क्लास में सिखाता हूँ। जाके एनरोल कर लीजिए, यहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए। तो BUY ON DIPS नहीं, बाय ऑन अप करिए। फिर क्या अब जब पीएनबी आएगा भागेगा तो यहाँ पर भी <clears throat> यहाँ पर भी बाई करिएगा, इसके बाद ऊपर भी बाई करिएगा और ऊपर करिएगा, तो यहाँ पर हर एक जब आपका पैसा लगेगा तो हर एक पैसे का यहाँ पर आपको प्रॉफिट होता हुआ नजर आएगा। बट जब यहाँ पर आप BUY ON DIPS करेंगे तो हर एक प्रॉफिट, हर एक पैसे का आपको केवल लॉस होता हुआ नजर आएगा। तो ये डिफरेंस है BUY ON DIPS और बाय ऑन अप में। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक COMMENT SHARE करिएगा। Thank you so much.